हेलो फ्रीवन कैसे आप लोग उमीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे तो दोस्तो आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं इंडिया ने भी एमार एससार डबल के रिजल्ट आने के बाद आपको दो काम जुरूर करना है क्योंकि देखें बहुत सारे बच्चे हमसे कमेंट क कर रहे थे सर रिजल्ट आने के बाद क्या होता है और कैसे ठीक है तो वीडियो को पूरा देखिएगा ज्यादा लंबा नहीं होगा खुब लंबा होगा तो दो से तीन मिनट का वीडियो होगा पूरा वास कर लिजेगा उसके बाद जो आपका फाइनल डिसीजन होगा लास मार्च को आप लोगा रिजल्ट आने वाला है इंडियन नेवी के तरब से बोला गया है कि 20 मार्च तक मतलब कि आप लोगा रिजल्ट डिकलर कर दिया जाएगा ठीक है यह चीज़ तो किलर है लेकिन भाई जिनको लगता है कि हम एक्जाम को किलर कर पाएंगे सौ ने यार ठीक है आप भी आपको मेरा इंस्ट्रक्स मतलब आपको बताने कि मतलब सेजिस्ट करना कि मेरा फर्ज बनता है कि आपको सेजिस्ट करें ऐसे आप चलो इस रास्ते पर चलो क्योंकि अब क्या होता है कि एक गाइडलांस चुद देने वाला होता है सबसी चाहिए तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान पुर्वक देखिएगा तो सब लोग को मालूम है कि 20 मार्च तक रिजल्ट आज आएगा ठीक है रिजल्ट मालीजी की आगया रिजल्ट आनने के बाद आपका निक्स्ट जो होगा क्या होगा आप लोग का होगा पीएफटी ठीक है तो आप एक काम करना देखो भाई अभी सबना रिगुलर प्यफटी के लिए प्रैक्टिस करना पुसब सीनफ जितने भी होते हैं रनिंग जितना भी होता है आप किजिए अरामस किजिए जितना भी हो सके जितना मतलब अभी मालेजी कि रिजल्ट आने से पहले आप कर अब बहुत सरे बच्चे का यह भी डाउट था कि सर जब हम लोगा पीफटी हो जाएगा तो मेडिकल होगा हाँ भाई जब आपका पीफटी हो जाएगा तो मेडिकल तो होगा ही होगा तो यहां पर ध्यान देना फुर्ष्ट हमने आपको बता दिया सेकेंड चीज है कि आप एक्जाम को क्लियर कर पाओगे तब ठीक है यह नहीं कि मालिज olm क्लियर हो गया फिर पता चलए का रणींग आप भी सही कर लिया और जाके मेडिकल में आपने मतलब कहीं पता चला कि पैर में फेक्चर है या फिर पैर में सूजन के वज़े से आपको निकाल दिया रिम था तो आप लोग यह आपना फिल्लिंग बता रहों कि मेरा जब होता होगा तो साइद आपको होता भी होगा साइद 2-4 बच्चे के तो थोड़ा सा आप इस टाइप पे अपना कर सकते हैं ध्यान दे सकते ध्यान पूर्वक्ती के तो यही चीज बताना था रिजल्ट आने से आप दो काम जुरूर कर लेना अपना पीफटी ज्यादा ज्यादा फोकस रखना समझो कि यह भी एक एक एक्जामी है ठीक है सिर्फ रिजल्ट आने से आपका काम नहीं होगा भाई मालिजे आपने बहुत अच्छा मांक्स पा लिया बिहार का 35 गया कटफ आपने ला दिया 40 मे मेरिट में नाम तो आई जाएगा अब कटफ 35 निकला और आपका मालिजे 45-40 होएं तो अराम से मिरिट बनेगा अब यहीं पर सूच ले ना भाई जब आपका इतना मांक्स आ जाए तो आप पे अब क्या मेडिकल फीजिकल इस पर फोकुस नहीं रखेंगे बिलकुल रखना है तो बस अराम से करो जादा कहीं दिक्कत होता है तो आप मुझसे बताओ कि सर मुझे यहां पर इस चीज़ पर दिक्कत होता है फ्लैट फोट पर या फिर आपको मैं सजेस्ट करूंगा ठीक है तो बस ए छोटा सा वीडियो था आपको पसंद आए तो लाइक करना ना है त अब तक लिए अपना ख्याल रखेगा थैंक्यू सो मुच बाबाय टेक रोल आवेस्ट